यहाँ पर एक और अपडेट आ चुका है MIUI का, जो कि रीमोडेड वर्जन है और इसका ये सेकंड अपडेट है। फर्स्ट अपडेट का भी मैंने आपको वीडियो दे दिया था और ये इसका सेकंड यानी we to वाला अपडेट है। और यहाँ पे क्या कुछ वर्किंग नॉन वर्किंग चीज़ें देखने को मिलती है और किस तरीके से इसका लुक एंड परफॉर्मेंस मिलता है वो मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। और पिछला वाला अपडेट भी काफ़ी कमाल का था और ये भी I hope कि आपको काफ़ी पसंद आने वाला है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। अच्छा लगता है लाइक करें, Subscribe करें और सपोर्ट के लिए शेयर जरूर करें। यहाँ पे आप देखो है कि अनलॉकिंग एनिमेशन थोड़ा डिफरेंट देखने को मिल जाता है, जो कि ऑफिशियल से थोड़ा अलग है, तो ये काफ़ी अच्छा लगा। साथ साथ यहाँ पे आपको देखने को मिलता है लाइका का कैमरा, जिसमें आपको एडवांटेज मिल जाता है कि जब भी आप यहाँ पे वीडियो रिकॉर्डिंग पे आओगे तो यहाँ पे अलग अलग ऑप्शन देखने को मिलते हैं, जो कि आपका टेन एटी पी का यहाँ पे मिलता है ट्वेंटी फोर, थर्टी और सिक्सटी, फोर के का ट्वेंटी फोर और सिक्सटी और साथ साथ थर्टी। लेकिन सिक्सटी हमारा डिवाइस सपोर्ट नहीं करता तो इसे यूज करने पे क्रैश करेगा, तो यूज मत करना। लेकिन यहाँ पे ट्वेंटी फोर वाला जो दो नए ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं ना, ये आपके वर्किंग रहते हैं और ये अच्छे से काम करते हैं, क्योंकि मैंने इसे चेक कर रखा है और कैमरा भी हमारा सही तरीके से काम कर जाता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं आता। नया यूआई आपको देखने को मिल जाता है और साथ साथ बहुत सारे ऑप्शन है, जैसे कि ब्लॉग प्रो, एआई वाटरमार्क और बाकी अदर ऑप्शन यहाँ पे दिखाई देंगे। यहाँ पे अगर स्क्रीन रिकॉर्डिंग सॉरी कैमरे रिकॉर्डिंग की बात करें कि भाई 24 काम करते हैं या नहीं, जैसे कि मैंने आपको कहा, तो मैं आपको यहाँ पे उसके दिखा भी देता हूँ डिटेल्स कि भाई यहाँ पे 24 शो करता है या फिर नहीं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कुछ रिकॉर्डिंग मैंने कर रखा है। इसके अगर मैं प्रोफाइल पे जाऊंगा तो यहाँ पे आपको टेन एटी पी और कॉमा के बाद आपको 24 देखने को मिल रहा है, जो कि हमारा एफ पी एस है। इसके बाद यहाँ पे आते हैं तो इसमें आपको देखने को मिलता है, जो कि आप देख सकते हो फोर के का ट्वेंटी फोर एफ पी एस है। अनदर की बात करें तो यहाँ पे आप देखो जो कि हमारा फोर के का ट्वेंटी एट यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है पॉइंट समथिंग समथिंग, ये हमारा थर्टी एफ पी एस के आसपास का। तो हमारा ये काम कर रहा है अच्छे तरीके से, कोई दिक्कत यहाँ पे नहीं देखने को मिलता। साथ ही साथ यहाँ पे आपको MIUI का डायलर यानी आप कॉल रिकॉर्डिंग कर पाओगे विदाउट अनाउंसमेंट के। यहाँ पे गूगल का सर्च बार मोनेट इंजन के साथ मर्ज है, जो कि काफ़ी सही लगा। अगर हम सेटिंग की बात करते हैं और माई डिवाइस की बात करते हैं तो यहाँ पे आपको दिखाई देता है आर यू लिखा हुआ, जहाँ पे रीमोडेड ई वाई लिखा गया है। और यह है हमारा स्टेबल वर्जन MIUI 13 का, जो कि redmi के Note 10 Pro और Pro Max में काम करेगा और कोई भी कैमरा टिंट का इशू देखने को नहीं मिलता। साथ साथ यहाँ पे डेवलपर का नाम आपको देखने को मिलेगा और यहाँ पे आप देख सकते हो MIUI Remoded V2 लिखा हुआ मिलेगा। ऑल स्पेक्स के अंदर आते हैं तो Android 12 सिक्योरिटी पैच 11 मंथ का है और यह है thirteen point zero point one five. यहाँ पे प्रीफ का कर्नल देखने को आपको मिल जाता है। टाइमिंग के बैकग्राउंड में थोड़ा सा शैडो दिया गया है, जो कि काफ़ी अच्छा लग रहा है और ये भी मोनेट के साथ मर्ज है, जो कि परफेक्ट दिखाई देता है। यहाँ पे आप देखो सेटिंग का कलर थोड़ा डिफरेंट देखने को मिल रहा है, जबकि बाकी हर जगह थोड़ा डिफरेंट है, तो ये करीब करीब कभी कभी चेंज हो जाता है। तो इसमें थोड़ी सी मुझे कमी लगी कि भाई एक जैसा नहीं रहता, तो ये होना चाहिए था।
तो ये कोई बिग इशू ऐसे मैं नहीं कहूँगा। MIUI 13 होने के बावजूद भी यहाँ पे आपको सुपर आइकन के फीचर्स मिल जाते हैं जो कि मैं यूज कर रहा हूँ। सुपर फोल्डर भी आपको देखने को मिलेगा और यहाँ पे देखो फोल्डर के ओपन करने के बाद जो एनिमेशन है ये भी आपको देखने को मिलता है, क्योंकि यहाँ पे लेटेस्ट मॉडिफाइड लॉन्चर यूज किया गया है जिसमें आपको बहुत सारे फीचर्स देखने को मिलते हैं जो कि मैंने आपको पहले भी बता रखा है, जिसके हेल्प से सर्च बार के अंदर आप मोनेट इफेक्ट डाल सकते हो, न्यू एनिमेशन डाल सकते हो, यहाँ पे रो एंड कॉलम बहुत ज़्यादा मिल जाते हैं, ओल्ड विजेट लुक यहाँ पे एक्टिवेट कर सकते हो, फोल्डर के अंदर अलग इफेक्ट डाल सकते हो, रिसेंट के अंदर आप आईओएस डाल सकते हो और बहुत सारे यहाँ पे टैब को कंट्रोल भी कर सकते हो, छोटा बड़ा भी कर सकते हो, जैसे कि मैंने यहाँ पे अभी काफ़ी बड़ा कर रखा है, लेकिन हाँ देखने में काफ़ी अच्छा भी लगता है। तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मिलेगी। बाकी जो विजेट सपोर्ट है ना, ये आपको ट्रांसलेट वाला देखने को मिल जाता है जो कि पूरा इंग्लिश में है, और जो भी विजेट यूज करना है वो आप यहाँ पे है जो यूज कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं आएगा। साथ साथ इधर भी आपका वर्किंग रहता है। कंट्रोल सेंटर थोड़ा सा मॉडिफाइड किया गया थोड़ा डिफरेंट लुक में, और इसके परमानेंट कलर आपको थोड़ा ग्रीन टाइप का देखने को मिल जाते हैं। अब देख सकते हो यहाँ पे मोनेट का कलर फिर से चेंज हो गया, जो कि मैंने कोई भी छेड़छाड़ नहीं किया, तो ये छोटी सी कमी मुझे फील हुई है। इसके अलावा ज़्यादा कोई बिग इशू नहीं लगा। वॉलपेपर के अंदर आपको कुछ एक्स्ट्रा वॉलपेपर देखने को मिलेंगे जो कि आप यहाँ से यूज कर सकते हो या फिर आप अलग से भी है जो यहाँ पे डाल सकते हो। जैसे कि आपको यहाँ पे मार्वल्स के कुछ देखने को मिल जाते हैं, यहाँ पे वंस के हैं कुछ, कुछ यहाँ पे आपको एनिमी के देखने को मिलते हैं जो कि जो कि सी एस एक्स से लिए गए हैं। उसके बाद यहाँ पे भी आपको देखने को मिले कुछ नथिंग के हैं, कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पे वॉलपेपर कलेक्शन मिल जाते हैं जो कि आप इनका यूज करो फिर या अलग से डालो। ऑलवेज ऑन का लिमिटेशन यहाँ पे रिमूव्ड है, तो आप जितना चाहो उतना यहाँ पे रख सकते हो, नो इशू। डिस्प्ले के अंदर आपका डार्क मोड वर्किंग रहेगा, साथ साथ रिफ्रेश रेट के अंदर आपका 60, 90 और 120 दिया गया है, बट 90 काम नहीं करता, 90 पर रखने के बाद ये 60 ही जाएगा। तो आप 60 और 120 यूज करो, 90 को बस इग्नोर करो, दिखाने के लिए रख लो अपने दोस्तों को कि भाई देख मेरे फ़ोन में 90 है, बट तेरे में नहीं है, तेरा फ़ोन ख़राब है। <laughs> ठीक है। उसके बाद साउंड का प्रोफाइल, जहाँ पे लोग कुछ कंप्लेन कर रहे थे कि भाई हमारा यहाँ पे हैप्टिक काम नहीं करता है, तो ये वर्किंग है हमारा। साथ साथ यहाँ पे डॉल्बी का रिस्पॉन्स नहीं मिलता, बट मैंने इसे यूज कर रखा है और भाई डॉल्बी अच्छे से काम कर जाता है, दिक्कत नहीं आता। साथ साथ कुछ लोग कंप्लेन ये भी कर रहे थे कि कैमरा क्रैश करता है फोटो क्लिक करते ही, बट ऐसा नहीं है। मैंने कैमरे वगैरह यूज कर रखे हैं, क्लिक भी कर रखे हैं, कोई भी यहाँ पे क्रैशिंग के इशू देखने को हमें जो नहीं मिलता, जो कि मुझे यहाँ पे बिल्कुल ही सही लगा है। इसके बाद वापस आते हैं अपने सेटिंग के अंदर, तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है नोटिफिकेशन के अंदर ज़्यादा कुछ नहीं है, सिंपल सा है बिल्कुल ही। लॉन्चर मैंने आपको शो कर दिया, फेस अनलॉक वगैरह आपको वर्किंग मिल जाता है। बैटरी के अंदर आपको नया UI देखने को मिल जाता है, बट ये क्लिकेबल नहीं है, बट MIUI 14 के अंदर ये क्लिकेबल रहेगा, सभी डिवाइस के लिए रहे या नहीं रहे, लेकिन हाँ एक्चुअली में है। उसके बाद ऐप्स के अंदर ज़्यादा कुछ नहीं है। एडिशनल के अंदर आपको मल्टी लैंग्वेज सपोर्ट मिल जाएगा, तो जो भी लैंग्वेज आपको यहाँ पे यूज करना है वो आप यहाँ पे यूज कर सकते हो, no issue. Memory extension by default रहने वाला है जब तक कि एंड्रॉयड 13 नहीं आता, इसे हम मैनुअली चेंज नहीं कर सकते, बट अभी जो भी है चलो सही है। अनदर आते हैं इसके कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स जो कि स्पेशल वाला है, जिसमें बस एक नया दिखाई देगा जो कि आपका एंटी फ्लिकर है। इसके अलावा यहाँ पे ज़्यादा कुछ मुझे देखने को नहीं मिला, सब कुछ ये आप पहले से यूज कर रहे हो। बट यहाँ पे साइड पर मुझे कहीं पे भी नज़र नहीं आया, और अगर हम यहाँ पे साइड बार को सर्च करते हैं कुछ इस तरीके से, तो आप यहाँ पे देखोगे कि भाई साइड बार का रिजल्ट आपको देखने को मिलता है स्पेशल फीचर्स के अंदर, बट ऐसा कुछ नज़र ही नहीं आया। तो यहाँ से आप इसे ऑन कर सकते हो और यहाँ से आप अपने ऐप्स गेम वगैरह को यूज में ला सकते हो, सिलेक्ट कर सकते हो अगर आपको गेम टर्बो यूज करना है या फिर वीडियो टूल बॉक्स यूज करना है तो। अब बात करते हैं वीडियो टूल बॉक्स कैसा हमें देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे आपको देखने को मिलता है टू के अप स्केल, वन हर्ट्ज तक रिफ्रेश रेट जाएगा, डॉल्बी पिक्चर साउंड ई आई, जिसमें से कुछ ऑप्शन आपके वर्किंग रहेंगे और कुछ काम नहीं करेंगे क्योंकि कुछ एक्स्ट्रा डाले गए हैं जो कि हमारे वर्किंग रहते नहीं हैं। साथ साथ यहाँ पे आप देखो कि फोटो स्टोरेज यहाँ पे गूगल का यूज किया गया है, मी क्लाउड नहीं किया गया, क्योंकि इंडिया में जो अपडेट आ रहे हैं ना उसमें भी रिसेंटली यही सारी चीज़ें यूज किए जा रहे हैं। तो इस तरीके से आप जो भी अपलोड करोगे आपके गूगल फोटो पे ही जाएगा अपलोड होकर ड्राइव पे। तो आपका अगर मी क्लाउड पे कुछ फोटो वगैरह है ना जो इंपॉर्टेंट है तो निकाल लेना, अदरवाइज सब खत्म हो जाएगा कुछ टाइम के बाद, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आते हैं हम अपने गेम टर्बो की बात करते हैं, क्या लुक देखने को मिलता है, क्योंकि मैक्सिमम मोडेड में हमें 4.0 नज़र आता है जबकि ग्लोबल में हमें 5 देखने को मिलता है। तो जैसे कि मैंने कहा वही है हमारा 4.0 जो कि अच्छे से काम करता है, बट परफॉर्मेंस कैसा देगा वो मैं आगे आपको है जो दिखा दूंगा। तो अब डायरेक्ट स्विच करेंगे हम अपने परफॉर्मेंस रिजल्ट के ऊपर। तो ये है हमारा अंटूटू स्कोर जो कि काफ़ी अच्छा खासा है, बाकी सभी रोम से थोड़ा बेटर देखने को मिलता है। ये है हमारा सीपीयू थ्रोटलिंग जो कि एक लाख तिरासी हज़ार गया है और मिनिमम एक लाख चौवन हज़ार गया है और टोटल 94% है। अनदर चार्जिंग स्पीड 39 में 51 जाता है जो कि ये भी काफ़ी सही है। स्टैंड बाई बैटरी ड्रॉप जो कि 73 और मॉर्निंग में चेक करते हैं तो 73 का 73 और सिम कार्ड डला हुआ है यार, परफेक्ट बैटरी ड्रेन है यहाँ पे, यानी ना के बराबर, यानी नहीं है, ना के बराबर क्या होता है यार, नहीं है। तो ये काफ़ी सही लगा मुझे। उसके बाद डॉल्बी मैंने चेक किया, वर्किंग है, इसमें कोई दिक्कत नहीं आया। मैंने कैमरा भी चेक कर रखा है, इसमें भी मुझे कोई इशू नहीं आया। डिवाइस सर्टिफाइड है तो भाई बैंकिंग का ऐप यूज कर पाओगे। साथ ही साथ एल वन सपोर्ट आपको मिल जाता है और फोटो स्टोरेज अनलॉक कर दिया गया है, जितना चाहो उतना अपलोड करो। और साथ ही साथ 90 एफ पी एस आपको यहाँ पे मिल जाता है, यानी गेमिंग भी आप यहाँ पे कर सकते हो, आपको दिक्कत नहीं आएगा और बेटर रिजल्ट मिलने वाला है। और गीकबेंच में भी सिंगल और मल्टी ओवरऑल काफ़ी सही देखने को मिलता है, जबकि मल्टी थोड़ा और बेटर जाता है, बट ये भी काफ़ी सही है। तो ये टोटल चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। और साथ साथ यहाँ पे जो चार्जिंग एनिमेशन है ना, ये थोड़ा आपको डिफरेंट देखने को मिलता है। जैसे कि भाई ये रहा कोड और ये मैंने किया इन। अब देखो यहाँ पे चार्जिंग एनिमेशन जो कि कुछ इस तरीके से आपको दिखाई देगा। तो ये सारी चीज़ें आपको मॉडिफिकेशन देखने को मिलेगा इस रोम के अंदर और मुझे ये रियली में पसंद आया, चाहे बैटरी के मामले में हो या परफॉर्मेंस के मामले में हो या फीचर्स के मामले में हो, काफ़ी हद तक यूजेबल है। और फ्री रैम देखो यार, काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे फ्री रहता है जो कि 3.2 तक गया है और इतने सारे टैब भी यहाँ पे ओपन है। तो रैम मैनेजमेंट भी आपको यहाँ पे काफ़ी हद तक बेटर देखने को मिलने वाला है बाकी अदर रोम के कंपैरिजन में। तो आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप MIUI पसंद करते हो, मॉडर्न रोम पसंद करते हो तो इसे ट्राई करो। आई होप कि आपको यहाँ पे काफ़ी मज़ा आने वाला है इस रोम को डालने के बाद। और रही बात इंस्टॉलेशन गाइड, तो हर बार की तरह सेम ही रहने वाला है, wipe flash format and reboot. फिर भी चाहिए तो एक प्रॉपर वीडियो आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching and tata, bye bye.